हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, welcome back once again on my channel. मैं हूं किरण। दोस्तों, आज मैं आपको बेहतरीन haircaretips लेकर के आई हूं जो कि आपके बालों को बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत, काला, लंबा, घना करेगा। दोस्तों, आपके बालों से रिलेटेड जितनी भी समस्याएं हैं वो दूर हो जाएगी और आपके बाल हो जाएंगे बेहद लंबे, काले, घने, मुलायम। दोस्तों, मेरे बाल भी पहले बहुत ही ज़्यादा टूटते झड़ते थे, मेरे बालों की ग्रोथ नहीं होती थी, लेकिन मैं घर के नुस्खा हमेशा अपने बालों पे इस्तेमाल करती रहती हूँ, जिससे बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के मेरे बालों की ग्रोथ बहुत ही अच्छी होती है। दोस्तों तो दोस्तों उस नुस्खे को बनाने के लिए सबसे पहली सामग्री आपको आपके किचन में ही मिल जाएगी। ये है दोस्तों मेथी दाना। मेथी दाना आपके किचन में ऑल टाइम अवेलेबल होता है। इसको फेनुग्रीक सीड्स बोलते हैं। दोस्तों, इसके बहुत सारे मेडिकल प्रॉपर्टीज़ होती है। हमारे हेल्थ से रिलेटेड हर प्रॉब्लम की सॉल्यूशन में जो है हेल्प करता है हमारा मेथी दाना। डायबिटिक पेशेंट हो या फिर अगर आप मोटापे से परेशान हो, वेट लॉस करना चाहते हो, आपकी जोड़ों में दर्द है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, तो मेथी दाना का इस्तेमाल आप कर सकते हैं इन सब चीज़ों के लिए। बहुत सारे वीडियोस मैंने मेथी दाना के ऊपर मेरे चैनल पे बना करके डाला हुआ है। वेट लॉस की रेसिपीज़ भी बहुत सारी बनाई हुई है, वो भी चेक कर सकते हैं। और दोस्तों, ये हमारे बालों के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। कहा जाता है अगर मेथी दाना आप कंटिन्यू अपने बालों के लिए यूज़ करते हो ना, तो बहुत ज़्यादा जिसके बाल झड़ रहे हैं, गंजेपन का शिकार जो होने वाले हैं, तो उसको भी ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाता है। गंजे सर पे भी बाल उगाने की शक्ति रखता है मेथी दाना। और आजमाया हुआ नुस्खा है दोस्तों, मेथी दाना का आप घर पे तेल बना करके भी अपने बालों के लिए इस्तेमाल कीजिए, बहुत ही फ़ायदा करता है। नए बाल उगाता है दोस्तों और टूटते झड़ते बालों को बिल्कुल जड़ से रोक देता है। बहुत सारी वीडियोस मैंने मेरे चैनल पे डाले हुए हैं, आप ज़रूर विजिट करके चेक कर सकते हैं। अगली सामग्री आपको भी आपके किचन से मिलेगी, ये है चाय का पत्ती। चाय का पत्ती दोस्तों हर घर में होता है, क्योंकि हर घर में आज की डेट में लोग चाय तो ज़रूर पीते हैं, लेकिन इसका जो है इस्तेमाल सिर्फ चाय पीने के अलावा सभी लोगों को पता नहीं होता है। बहुत सारे इसके फ़ायदे होते हैं। बहुत सारे घरेलू नुस्खों में भी चाय पत्ती का इस्तेमाल किया जाता है। सोने चांदी के सिक्कों को, गहनों को चमकाने में इस्तेमाल किया जाता है चाय का पत्ती का। और भी इसकी बहुत सारे फ़ायदे हैं। हमारे बालों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। हमारे बालों को जड़ से काला करता है दोस्तों। बहुत ज़्यादा लोग ग्रेनेस, जिसके बहुत ही कम एज में बाल उसके सफ़ेद होने लगने होने लगते हैं, ग्रे होने लगते हैं, तो उससे भी बचाता है दोस्तों। और उसके साथ साथ ही हमारे बालों में खूबसूरती ऐड करता है, बालों में शाइन ऐड करता है, सिल्कीनेस ऐड करता है, बालों की ग्रोथ में बहुत ही ज़्यादा जो हेल्प करता है चाय का पत्ती। तो अब इसका डी आई वाइज आपको बनाने के लिए किसी भी बर्तन में दो ग्लास या डेढ़ ग्लास पानी रख लें।
एक चम्मच आपको चाय का पत्ती और एक चम्मच उसमें आपको डाल देना है मेथी दाना। दोस्तों बहुत ही बहुत ही सिंपल सा नुस्खा है, ट्राई ज़रूर करिएगा। इन सभी चीज़ों को डाल करके आपको अच्छे से इसको उबालना है, बॉयल करना है। बॉयल करने के लिए यहाँ पे आपको पाँच से सात मिनट का टाइम रख सकते हैं, मैक्सिमम दस से बारह मिनट भी कर सकते हैं, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। जितना देर खौलेगा मेथी का दाना का पानी जो है बहुत ही अच्छे से पानी जो है घुलेगा उसमें और बहुत ही मेडिकल प्रॉपर्टीज़ वाली पानी बन जाएगी। ये देखिए कितना बढ़िया सा पानी बना है ना, फुल कलरफुल। तो इसको आप इसको छान लेना है। छानने के बाद दोस्तों इस पानी को आप चाहें तो हल्का सा ठंडा कर सकते हैं। ठंडा करने के बाद ही इसको आप इसको इस्तेमाल करना है। तो आप ये देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छा हमारा आज का ये मैजिकल पानी बन करके रेडी हो चुका है दोस्तों। तो दोस्तों अब इसमें आपको क्या करना है वो सबसे बड़ी बात है, आपको यूज़ करना इसको कैसे है। तो दोस्तों नॉर्मली जैसे आप shampoo करते हैं, shampoo करने के लिए आप नॉर्मल shampoo यूज़ करते हैं, तो मैं हमेशा आपको यूज़ करने के लिए बताती हूँ Nature sure का Jonk Shampoo बहुत ही अच्छा shampoo है। इसके कोई भी प्रमोशनल वीडियोस नहीं है मेरे पास, मैं हमेशा इस shampoo को यूज़ करती हूँ, इसलिए दिखाती हूँ हर वीडियोज़ में। तो दोस्तों Nature sure का Jonk Shampoo बहुत ही अच्छा हमारे बालों की ग्रोथ भी करता है अच्छा, और बहुत ही कम केमिकल वाला होता है और बालों की टूटना झड़ना बिल्कुल बंद हो जाता है। तो इस नुस्खे में आपको जो है shampoo को ऐड करना है। जो भी आप shampoo यूज़ करते हैं उस वाले shampoo को यूज़ कीजिए, इस्तेमाल कीजिए यहाँ पे, और उसको डाल करके काफ़ी अच्छे से इसको मिक्स कर देना है। बस एक ही बार ये नुस्खा ट्राई करिए दोस्तों, आपको फ़र्क अपने आप को नज़र ज़रूर देखिएगा। बालों की जो एक अलग सा जो है चमक आएगा, बालों की मजबूती आपको दिखेगी और बाल आपकी बेहद खूबसूरत और बहुत ही सुंदर हो जाएंगे। तो इस तरीके से इस वाले shampoo को ऐड करके आपको काफ़ी अच्छे से मिक्स कर देना है और इसी वाले पानी से आपको अपने बालों को धोना है, shampoo करना है। तो इस तरीके से बालों को पहले अच्छे से गीला कर ले। गीला करने के बाद ही इस वाले shampoo से आपको अपने बालों को धोना है दोस्तों, इस तरीके से। दोस्तों आप करके देखिए, आपको फ़र्क नज़र आएगा। एक बार के इस्तेमाल से ही आपको बहुत ही जल्दी नज़र आएगा फ़र्क। Shampoo दोस्तों मैं हमेशा बोलती हूँ कि माइल्ड वाला shampoo यूज़ कर लिए, बहुत ज़्यादा केमिकल वाले नहीं, नेचुरल जो होते हैं वो shampoo यूज़ कीजिए। कोशिश कीजिए कि जो shampoo मैं बताती हूँ वो shampoo यूज़ किए, बहुत ही कम केमिकल वाले होते हैं और बहुत ही अच्छे होते हैं दोस्तों। सभी के लिंक जो भी प्रोडक्ट्स मैं यूज़ करती हूँ लिंक सबके डिस्क्रिप्शन में ज़रूर डालती हूँ, आप ऑनलाइन परचेज़ ज़रूर कर सकते हैं। तो आपको दोस्तों पहली बार के इस्तेमाल से फ़र्क दिखेगा, बाल आपके बेहद खूबसूरत लंबे काले घने हो जाएंगे दोस्तों। मेरे बाल पहले और अब के में बहुत फ़र्क है, बहुत ही सुंदर और खूबसूरत बाल हो चुके हैं मेरे, मुझे बहुत पसंद है। और बालों की जो टूटने झड़ने की जो रफ्तार है बिल्कुल ज़ीरो हो गई है दोस्तों, बहुत ही अच्छे हो गए हैं। तो आप भी करके देखिए और अपना जो है फीडबैक मुझे कमेंट्स में ज़रूर शेयर कीजिए। बहुत ही अच्छे बाल हो जाएंगे, आपको अच्छा लगेगा। और भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना चाहते हैं हमारे चैनल पे तो विजिट करें, और भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूले भूलें। कोई भी क्वेरी हो, कोई भी कुछ भी हो, कमेंट्स करके हमें पूछ सकते हैं। शॉर्ट्स वीडियोस के लिए भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं फेसबुक पे, रील्स पे, इंस्टाग्राम पे, सभी जगह पे सभी सेम वीडियोस के शॉर्ट्स वीडियोस भी मैं बना करके डालती हूँ। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.